Hello friends, welcome back to my channel Amriti fashion villa. आज के वीडियो में हम लड्डू गोपाल जी के लिए ड्रेस बनाएंगे। ये देखिए, हमने एकदम नया और यूनिक डिज़ाइन बनाया है और बहुत ही सिंपल वे में बताया है आपको बनाना। ये देखिए, मैं पास से दिखाऊं आपको, ये ऐसी है। ये हमने तीन नंबर के कान्हा जी की ड्रेस बनाई है। हमने इसमें ये देखिए शॉर्टन के फ्लावर बना के लगाए हैं। हमने शॉर्टन के फैब्रिक से बनाया है ये फ्लावर। ये फ्लावर बनाना बहुत ही ईजी है गाइस, बहुत ही ईजी। यहाँ पे हमने चार नंबर की मोती यूज़ की है, ये हमने एक नंबर की मोती यूज़ की है। ये हमने लेस लगाई है, एक ही लेस हमने देखिए तीन बार लगाई हुई है। और टिश्यू रिबन डोरी जो कि हम अपनी हर वीडियो में यूज़ करते हैं वो है। और यहाँ पे हमने ये छोटे छोटे फ्लावर्स लगाए हैं। बस हमें इसमें इतने ही चीज़ का यूज़ चाहिए। और हमने ये बुकरम यूज़ की है। यहाँ पे हमने पेस्टिंग वाली बुकरम भी लगाई है। इसकी चोली मैं आपको दिखाऊं, ये देखिए, ये है इसकी चोली। हमने ये ड्रेस इस मेजरमेंट चार्ट के से बनाई है। ये देखिए, अगर आपको अपने कान्हा जी का नंबर पता है तो आप यहाँ से स्क्रीनशॉट लेके रख सकते हैं और अपने कान्हा जी के लिए ड्रेस बना सकते हैं। यहाँ पे हमने जीरो से दस नंबर तक के गोपाल जी का मेजरमेंट दिया हुआ है। और गाइस, अगर आपको अपने कान्हा जी का नंबर नहीं पता है तो आप ये मेजरमेंट चार्ट यूज़ कर सकते हैं। इसमें हमने कान्हा जी को नापना बताया है कि कैसे आप नाप के उनके लिए ड्रेस बना सकते हैं। तो इस वीडियो का लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड कर दूंगी और इसकी क्लियर पिक आपको मेरे इंस्टाग्राम पे मिल जाएगी। अगर आपने मुझे वहाँ पे फॉलो नहीं किया है तो मुझे वहाँ पे फॉलो करें। मेरा इंस्टाग्राम हैंडल है amritifashionvilla फिफ्टी, या फिर लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो चलिए अब हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं और बनाते हैं गोपाल जी के लिए ब्यूटीफुल सी ड्रेस। हमने यहाँ पे अपना मेजरमेंट चार्ट ले लिया है। ये देखिए, आज हम तीन नंबर के कान्हा जी की ड्रेस बना रहे हैं। तो तीन नंबर के कान्हा जी की ड्रेस के लिए हमें नौ इंच का diameter चाहिए होता है, लेकिन हमने यहाँ पे सिक्स इंच का diameter cut किया है। ऐसा हमने इसलिए किया है क्योंकि हमें यहाँ से अभी स्ट्रिप ऐड करनी है। तो जब हम ऐड करेंगे तो ये हमारा नौ इंच का diameter तैयार आएगा। तो ऐसे ही आपको भी करना है, जितने भी नंबर के कान्हा जी की ड्रेस बनानी है या फिर जितना भी आप diameter कट करते हो उससे कम करके कट करना है। हमने बुकरम के ऊपर स्काई ब्लू कलर में शॉर्टन का फैब्रिक पेस्ट किया हुआ है। हमें अब ऐसे स्ट्रिप बनानी है। इस ड्रेस को बनाने का मेन रीजन ये स्ट्रिप ही है गाइस, क्योंकि मैंने अभी एक दो दिन पहले ही एक ड्रेस की वीडियो अपलोड की थी जिसमें मेरे एक सब्सक्राइबर को ये डोरी पलटने में प्रॉब्लम आ रही थी, तो उन्होंने मुझे comment किया था। तो मुझे ये लगा कि अगर उनको प्रॉब्लम आ रही है तो बहुत से लोगों को आ रही होगी, इसलिए मैं आज फिर से डोरी पलटना आपको बताऊंगी। और आज मैं आपको सुई धागे की हेल्प से बताऊंगी जिससे आपको ईजिली समझ में आए। तो देखिए, डोरी पलटने के लिए आपको फैब्रिक ले लेना है। अगर आप बड़ी डोरी नहीं पलट पाते हैं तो आप छोटी डोरी पलट लें। वैसे भी हमें इसे कट करके छोटा ही करना है। तो हमने यहाँ देखिए ये फैब्रिक लिया है, ये हमारी सीधी साइड है और ये हमारी उल्टी साइड है। अब देखिए, सीधी साइड से हमें ऐसे फोल्ड करना है। ये देखिए, लगभग हमने यहाँ पे सात पाँच दशमलव सात पाँच इंच फोल्ड कर दिया है। मतलब कि अगर आप डेढ़ इंच चौड़ी पट्टी कट करते हैं तो उसे ऐसे बी से फोल्ड कर सकते हैं। मैं आज आपको कट करके ही दिखा देती हूँ।
ये देखिए यहाँ पे हमने डेढ़ इंच चौड़ी पट्टी कट कर ली है। इसकी लंबाई आप चाहे जितनी भी रख लें बहुत इजीली पलट जाएगी। बट अगर आप बिगनर हैं या फिर आपसे डोरी नहीं पलट रही है तो आप छोटी ही रखें, बहुत ईजी होता है छोटा करके पलटना। अब देखिए हम इसे ऐसे फोल्ड करेंगे और फोल्ड करने के बाद यहाँ से पॉइंट टू फाइव इंच का मार्जिन देते हुए एक सिलाई लगा लेंगे। तो चलिए सिलाई लगाते हैं, फिर दिखाएंगे कि क्या करना है। देखिए हमने यहाँ इसके ऊपर सिलाई लगा दी है। हमने यहाँ पे दूसरे कलर से सिलाई लगाई है जिससे आपको अच्छे से दिखाई दे। अब हम क्या करेंगे, ये देखिए यहाँ से ऐसे सुई को डालेंगे, अच्छे से हमें यहाँ पे सुई अपनी फंसा लेनी है। ये देखिए अब हमें ऐसे सुई को उल्टा करना है और इस डोरी के अंदर डालना है। ये देखिए ऐसे करके। अब हम क्या करेंगे, यहाँ से पकड़ेंगे और डोरी को हल्के हाथ से खींचेंगे। जो हमने धागा डाला था उसे हमें हल्के हाथों से खींचना है। हमारी डोरी बहुत इजीली पलट जाएगी। ये देखिए ये निकल आई है। अब हम क्या करेंगे, इसे ऐसे रख के और प्रेस कर देंगे। बस हमारी डोरी तैयार है। बहुत इजी है इसे पलटना। यहाँ से देखिए ऐसे दो दो इंच की डोरी कट करेंगे। ये हो गई। अब हम इसी डोरी से नाप लेंगे और फिर कट कर लेंगे। हमें पूरी अपनी डोरी ऐसे ही कट कर लेनी है। और कट करने के बाद देखिए क्या करेंगे, अपने बुकरम के पीस को लेंगे जिस पे हमने शॉर्टन का फैब्रिक पेस्ट किया है। इस पे हमें ऐसे करके यहाँ से हाफ इंच का मार्जिन देते हुए लगाना है। ये देखिए ऐसे थोड़ा थोड़ा बीच में गैप देंगे। लगभग अगर आप देखेंगे तो ये देखिए पॉइंट टू फाइव इंच है, इतना गैप हमें देना है। तो इतना ही गैप देते हुए इसे हम पूरे सर्कल पे ऐसे करके स्टिच कर लेंगे। ये देखिए हम यहाँ पे बर्न कर लेंगे। अगर आप बर्न नहीं करना चाहते हैं, यहाँ पे जलाना नहीं चाहते हैं तो आप पाइपिंग भी लगा सकते हैं। यहाँ पे हमें पाइपिंग कैसे लगानी है इसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी, आप वहाँ से चेक कर लें। तो चलिए हम इसके ऊपर ये स्ट्रिप स्टिच कर लेते हैं, फिर आपको दिखाते हैं कि क्या करना है। ये देखिए हमने इसके ऊपर स्टिच कर लिया है। अब हम क्या करेंगे, यहाँ से इसे ऐसे पलटेंगे, ये देखिए ऐसे करके, और हमें इसके ऊपर सिलाई लगानी है यहाँ यहाँ पे। ये देखिए ऐसे करके पलटना है और हमें यहाँ इसके ऊपर से सिलाई लगानी है जिससे ये हमारा ऐसे सीधा हो जाए। तो चलिए हम इतना काम करते हैं, फिर आपको दिखाते हैं। हमें पूरे राउंड पे ऐसे ही करना है। ये देखिए गाइस हमने इसे स्टिच कर दिया है। अब हमें क्या करना है, ये देखिए हम तीन नंबर के कान्हा जी की ड्रेस बना रहे हैं तो नौ इंच का हमें diameter चाहिए, तो हमने यहाँ पे साढ़े नौ इंच का ये diameter cut कर लिया है। diameter कैसे कट करना है इसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी, वहाँ से जाके आप चेक करके किसी भी साइज का diameter कट कर सकते हैं। अब देखिए इसे हम इसके ऊपर रखेंगे और देखिए हमारी कुछ स्ट्रिप थोड़ी सी बड़ी हो जाती है, कुछ छोटी हो जाती है, इसलिए ये diameter कट करना बहुत ज़रूरी है। हम इस पर ऐसे रखेंगे इसे और पूरे राउंड पे एक बार सिलाई लगा लेंगे, जिससे ये हमारा पेपर के साथ स्टिच हो जाए। तो चलिए हम इतना काम करते हैं, फिर दिखाएंगे कि क्या करना है। ये देखिए हमने पेपर के ऊपर सिल दिया है, जो हमारा थोड़ा थोड़ा सा एक्स्ट्रा था उसे हमने कट करके निकाल दिया है। अब हमने ये टिश्यू रिबन लिया हुआ है, इससे हम इसे लॉक करेंगे। ये देखिए इसे हम ऐसे फोल्ड करेंगे यहाँ पे और ऐसे करके जब हम स्टिच कर लेंगे तो ये हमारा लॉक हो जाएगा दोनों साइड से। तो चलिए हम पूरे राउंड पे ये कर लेते हैं, फिर आपको दिखाएंगे कि क्या करना है। ये देखिए हमने इसे टिश्यू रिबन से लॉक कर दिया है। ये देखिए बैक से ऐसे है। आप चाहें तो यहाँ पे पाइपिंग भी लगा सकते हैं। तो हमने यहाँ पे ये पिंक कलर की लेस ली हुई है, ये देखिए ये ऐसी है। इसे हम पूरे राउंड पे लगाएंगे। ये जो हमने टिश्यू रिबन लगाया है इसके ऊपर ही हमें ऐसे करके लगाना है। ये देखिए एक बार हम यहाँ पे लगाएंगे और सेकंड टाइम में हम यहाँ पे लगाएंगे। दो बार हमें ये लेस लगानी है। तो चलिए लगा लेते हैं, फिर दिखाएंगे कि क्या करना है। ये देखिए हमने इसके ऊपर लेस लगा ली है, बहुत ही फिनिशिंग से आया है। अगर हम पेपर नहीं लगाते तो हम इतनी इजीली नहीं लगा पाते, बहुत ही प्रॉब्लम आती। अब क्या करेंगे, इसे ऐसे फोल्ड करेंगे, एक बार और फोल्ड करेंगे। हमें कमर कट करनी है, यहाँ पे हम छोटी सी कमर कट कर लेंगे। ये देखिए हमारी कमर कट हो गई है। अब हम क्या करेंगे, यहाँ से ये देखिए ऐसे करके एक कट लगा देंगे, जिससे हम ड्रेस गोपाल जी को इजीली पहना सकें। अब हमें ये हिस्सा और ये हिस्सा टिश्यू रिबन की हेल्प से लॉक करना है। तो ये देखिए हम ऐसे लेंगे टिश्यू रिबन और यहाँ पे ऐसे लगाएंगे और ये हमें पेपर के साथ ही ऐसे करके लॉक कर देना है पूरा। इस साइड भी कर लेंगे और इस साइड भी। तो चलिए हम दोनों साइड से लॉक कर देते हैं। और देखिए गाइस लॉक करने के बाद हम यहाँ पे कमर भी अटैच कर लेंगे। कमर में हमें नेफा कैसे लगाना है और डोरी कैसे डालनी है, इसकी वीडियो अपलोडेड है मेरे चैनल पे, लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी, आप वहां से चेक कर लें कि कमर पे आपको नेफा और डोरी कैसे लगानी है। अब हमें अपनी ड्रेस पे फ्लावर बना के लगाना है। तो देखिए हमें कैसे बनाना है। यहाँ पे हमने जैसे हमने ये वाली स्ट्रिप बनाई थी, सेम हमने पिंक कलर के शॉर्टन के फैब्रिक से बना ली है। हमने इसे दोनों साइड से जला दिया है जिससे इसकी साइड्स खुले ना। अब हम क्या करेंगे, इसके एक साइड सिलाई नहीं होती है, एक ही साइड सिलाई आएगी। तो जिस साइड सिलाई है वहाँ से हम इसे ऐसे छोटी छोटी सिलाई लगाएंगे।
ये देखिए, हमने छोटी छोटी सिलाई लगा ली है। अब हम क्या करेंगे, यहाँ से सुई को निकाल लेंगे और निकालने के बाद जहाँ से हमने सिलाई स्टार्ट की थी वहीं पे ऐसे टक कर लेंगे और हमें एकदम टाइटली खींच देना है। ये देखिए, ये हमारा छोटा सा फ्लावर बना है। ऐसे करके हमें फ्लावर बनाने हैं। अब यहाँ पे हम एक नॉट लगा देंगे। ये हो गई। अभी हमें धागे को कट नहीं करना है। अब हम ये फ्लावर अपने ड्रेस पे लगाएंगे। ये देखिए, स्ट्रिप पे हमें लगाना है। एक स्ट्रिप पे हम लगाएंगे, एक को छोड़ देंगे, एक स्ट्रिप पे लगाएंगे, एक को छोड़ देंगे। हमने यहाँ पे एक नंबर में गोल्डन कलर की मोती ली है, इसमें से एक मोती भी हमें लगानी है। तो पहले हमें सुई को ऊपर ले आना होगा। ये देखिए, अब ये मोती ले लेंगे और यहाँ पे लगा देंगे। ये देखिए, बहुत अच्छे से लग गया है। अब पीछे से हमें नॉट लगा के कट कर लेना है। ये देखिए, ऐसे करके हम सभी में लगा लेंगे, एक एक छोड़ के। तो चलिए लगा लेते हैं, फिर आपको दिखाएंगे कि क्या करना है। ये देखिए गाइस, हमने इसके ऊपर फ्लावर स्टिच कर दी है और यहाँ पे हमने चार नंबर में गोल्डन कलर की मोती लगा दी है। जो हमारी बीच वाली स्ट्रिप खाली थी उसमें हमने एक एक मोती लगा दी है। अब देखिए हमें क्या करना है, पीछे से हम पेपर निकाल देंगे फाड़ के। ये देखिए, ऐसे करके।
हमने यहाँ से देखिए पेपर फाड़ दिया है, जो हमारा थोड़ा बहुत रह भी गया है वो जब हम इसे वॉश करेंगे तो निकल जाएगा। अब देखिए ये फ्रंट से हमारी ड्रेस ऐसी है, बहुत अच्छी अच्छी फिनिशिंग आई है, कोई भी दिक्कत नहीं है। मैं एक चीज़ आपको बताना भूल गई गाइस, जब हम यहाँ पे कमर स्टिच कर लेंगे तो डोरी को हमें एकदम टाइट करके बांध देना है। जब हम टाइट करके बांध लेंगे जब हम टाइट करके बांध लेंगे तो उसके बाद हम ये लेस स्टिच करेंगे। इससे क्या होगा, टाइट करके बांधने से हमारी डोरी एकदम यहाँ पे इकट्ठा हो जाएगी, फिर हम ये लेस इजीली लगा सकते हैं। नहीं तो जब हम लेस लगाएंगे तो बीच में हमारी डोरी के सिलने के चांसेस होंगे। अभी अगर आप देखेंगे तो ये देखिए ये डोरी पूरी हमारी इधर से उधर सरक रही है, तो जब हम सिल देंगे तो हमारी सरकेगी नहीं, तो इस चीज़ का आपको ध्यान देना है। अब हम यहाँ यहाँ पे कुछ बूटीज़ लगा लेंगे जिससे ये देख के अच्छी लगे। ये देखिए ड्रेस के ऊपर हमने यहाँ पे छोटे छोटे फ्लावर्स लगा दिए हैं गोल्डन कलर के। अब हमारी ड्रेस कंप्लीट हो गई है। अब हम चोली देखेंगे। चोली के लिए हमने यहाँ पे देखिए बुकरम के ऊपर स्काई ब्लू कलर का फैब्रिक पेस्ट करके और दोनों साइड से टिश्यू रिबन की हेल्प से लॉक कर लिया है। अगर आप मेजरमेंट चार्ट में देखेंगे तो तीन नंबर के कान्हा जी के लिए दस इंच लंबा और एक इंच चौड़ा फैब्रिक चाहिए, तो हमने यहाँ पे दस इंच लंबा और एक इंच चौड़ा ही लिया है। अब हमें इस पर पिंक टच भी देना है, तो हम क्या करेंगे, ये पिंक कलर वाली लेस जो हमने अपने ड्रेस में यूज़ की है इसे भी हम एक साइड ऐसे करके लगा लेंगे। ये देखिए, तो चलिए इसे स्टिच कर लेते हैं, फिर दिखाएंगे कि क्या करना है। ये देखिए हमने स्टिच कर लिया। अब ऐसे बीच से फोल्ड करेंगे और यहाँ से कट कर लेंगे। यहाँ पे हमें दोनों को एक दूसरे के ऊपर रखना है और इतनी दूर तक हम सिलाई लगाएंगे। जब हम यहाँ सिलाई लगा लेंगे तो हम इधर टिश्यू रिबन की हेल्प से लॉक कर लेंगे। ये देखिए हमने चोली स्टिच कर ली, यहाँ से हमने डोरी भी लगा ली है। हम इसे कैसे पहनाएंगे, ये हिस्सा देखिए ऐसे एक कंधे पे आएगा और ये ऐसे दूसरे कंधे पे आएगा। उसके बाद हम इसे डोरी की हेल्प से पीछे से बांध लेंगे ऐसे करके। ये देखिए ये चोली आपके कान्हा जी को बहुत अच्छे से फिट आएगी। ये देखिए गाइस ऐसी लगेगी ये चोली हमारे ड्रेस के साथ। हमने बहुत ही इजी तरीके से आपको बताया है बनाना। सो फ्रेंड्स I hope आज की वीडियो आपको अच्छी लगी हो। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ में बेल आइकन पर प्रेस करके ऑल पे क्लिक कर लें, जिससे मेरे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिले आपको। So thank you friends, thank you for watching.